हाय दोस्तों, ब्लॉगिंग स्टार्ट करते समय सबसे पहला चीज़ जो आपके दिमाग में आता है कि ब्लॉग को किस टॉपिक पे हमें स्टार्ट करना चाहिए। लेकिन उससे भी इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हमें ये समझना होगा कि हमें ब्लॉगिंग किस कैटेगरी में करनी चाहिए। लेकिन जब आपके पास ये आइडिया हो जाए कि बेसिकली ब्लॉग कितने कैटेगरी के होते हैं, तो आपको टॉपिक चुनना आसान होता है। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि ब्लॉग की जो कैटेगरी होती है टोटल कितने प्रकार की होती है। मैं पूरा क्लासिफाइड करके आपको बताने वाला हूं कि कितने प्रकार के ब्लॉग टॉपिक्स होते हैं और उनके किस तरीके के सब टॉपिक बना करके आप ब्लॉगिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो अगर आपने ब्लॉगिंग स्टार्ट किया हुआ है या फिर करने वाले हैं या फिर आपने सोचा है कि कभी इन फ्यूचर ब्लॉगिंग करोगे, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि वीडियो जब मैं बना रहा था उससे पहले मैंने बहुत रिसर्च किया है इसके ऊपर, और बेसिकली ये जो मैं आपको कैटेगरी बताने वाला हूँ वो आपको इंटरनेट में नहीं मिलेगा, क्योंकि मैंने बेसिकली क्लासिफाइड करके अपनी कैटेगरी बनाई है, जो कैटेगरी आप लोगों को बताऊंगा। और हो सकता है कि आप लोग में से कुछ लोग डिसएग्री भी करें। अगर आपको लगता है कि इन जो कैटेगरी को मैं बता रहा हूँ इसके अलावा भी कोई कैटेगरी होता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बेसिकली जो ब्लॉग टॉपिक्स होते हैं टोटल 5 तरीके के ही होते हैं। चाहे दुनिया का कोई भी ब्लॉग ले लो, या फिर आप एफिलिएट्स करना चाहते हो या फिर एडसेंस के थ्रू अर्निंग करना चाहते हो, बेसिकली इन दोनों के लिए बेसिकली जो ब्लॉग टॉपिक्स होते हैं वो 5 कैटेगरी के होते हैं। पांचों कैटेगरी आपको वन बाय वन बताऊंगा, साथ ही साथ मैं आपको उसका सब टॉपिक्स भी एक्सप्लेन करता चलूंगा। तो सबसे पहला कैटेगरी होता है हेल्थ कैटेगरी। अब हेल्थ कैटेगरी में आप किसको किसको ले सकते हैं? हेल्थ कैटेगरी में आप डाइट प्लान को ले सकते हैं, आप हेल्थ में कैसे आपको साफ सुथरा रहना है जिससे कि आपको डिजीज से बच सके उसको ले सकते हो, प्रिवेंशन ले सकते हो कि किस बीमारी से बचाव के लिए हमें किस तरीके का अप्रोच करना चाहिए, आप मेडिसिन के बारे में इंफॉर्मेशन दे सकते हो, आप किसी डिजीज के बारे में बता सकते हो, आप हेल्थ केयर प्रोडक्ट का अगर आप सेगमेंट को अगर आप एफिलिएट कर रहे हो, इन सभी सेक्टर को आप इसमें ऐड कर सकते हो। आप लाइफ स्टाइल को भी इसमें ऐड कर सकते हो कि किस तरीके का हेल्दी लाइफ स्टाइल रखने से आपका कौन सा चीज़ अच्छा हो सकता है। साथ ही साथ जो हेयर फॉल होता है या फिर बहुत तरीके के शारीरिक जो डिजीज होती है उसकी जो आयुर्वेदिक इलाज होता है, इन सब के बारे में अगर आप इंफॉर्मेशन दे रहे हो तो ये भी एक हेल्थ केयर ब्लॉग में आएगा। तो बेसिकली ये जो कैटेगरी होता है बहुत ही ज़्यादा निच कैटेगरी होता है और इस पर आप सब टॉपिक्स बना करके आप आराम से इसमें काम कर सकते हो। रैंक करना इसमें बहुत ही ज़्यादा आसान होता है और सबसे ज़्यादा ये इसमें वर्ल्ड वाइज ट्रैफिक आता है। वर्ल्ड वाइज ट्रैफिक क्या होता है कि बेसिकली आपके ब्लॉग पे जो ट्रैफिक आता है वो एक डोमेस्टिक ट्रैफिक आता है जिसके आपको सीपीसी बहुत ही कम मिलते हैं। बहुत ही कम नहीं, आजकल तो अच्छा सीपीसी मिलने लगा है हेल्थ केयर ब्लॉग में। लेकिन अगर आपका ब्लॉग का जो टॉपिक है आपने ऐसा कवर किया है जिसपे यूके और यूएसए के थ्रू ट्रैफिक आ रहा है, तो आपका जो ब्लॉग की जो अर्निंग होती है वो अपेक्षाकृत ज़्यादा होती है। तो हेल्थ केयर ब्लॉग में आपको वो एडवांटेज मिल जाता है। तो पहली कैटेगरी हमारी थी हेल्थ केयर ब्लॉग।
दोस्तों हेल्थ केयर ब्लॉग के बाद दूसरा ऑप्शन आता है वेल्थ। हेल्थ के बाद वेल्थ। आपको यही याद रखना है कि पहला टॉपिक हेल्थ, दूसरा टॉपिक वेल्थ। वेल्थ क्या है? वेल्थ में आप इस तरीके की इंफॉर्मेशन देते हो कि जैसे अर्निंग हमें कैसे करनी है, क्रिप्टो करेंसी के बारे में जानकारी अगर आप दे रहे हो या फिर ऑनलाइन अर्निंग के बारे में बता रहे हो, चाहे ये जो वीडियो मैं बता रहा हूँ ब्लॉगिंग के बारे में जो इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ये भी एक तरीके से मनी अर्निंग जो टेक्निक है। तो आप इन सब तरीके की जानकारी दे रहे हो जिसका इंटरेस्ट लेकर के, जिसको लोग इसलिए देखते हैं कि इसमें अपनी अर्निंग को ऐड कर सके, तो ये आपका एक वेल्थ ब्लॉग होता है। वेल्थ ब्लॉग कहा जाता है कि सबसे प्रॉफिटेबल ब्लॉग जो होता है वो वेल्थ ब्लॉग होता है, क्योंकि आप देख लीजिए किसी भी आदमी को आप इंडिया में 80% 90% जो है वो पॉपुलेशन जो है वो मिडिल से नीचे है, तो या तो मिडिल है या मिडिल से नीचे है, तो उस लेवल पे आदमी एक्स्ट्रा अर्निंग का सोचता है, वेल्थ के बारे में सोचता है। तो इस तरीके का इन्फॉर्मेशन अगर आप दे रहे हो या फिर इन्वेस्टमेंट के बारे में इन्फॉर्मेशन दे रहे हो कि कैसे आपको इन्वेस्टमेंट करके आप टैक्स बचा सकते हो या फिर गवर्नमेंट की पॉलिसी किस तरीके की आई है, तो ये सभी को आप वेल्थ ब्लॉग में डाल सकते हो जिसमें पैसा इन्वॉल्व है। तो इन सब तरीके के ब्लॉग पे भी अच्छी खासी टॉपिक ट्रैफिक आती है और ये जो ब्लॉग है ये लाइफ लॉन्ग चलता है। इसमें आपको मेहनत एक बार करनी होती है लेकिन ये लाइफ लॉन्ग चलता है। इस ब्लॉग का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि इसका सर्च वॉल्यूम बहुत ही ज़्यादा हाई होता है और इसमें आप एफिलिएट बहुत आसानी से कर सकते हो, साथ ही साथ अपना सर्विस और आगे चल के आप बिजनेस एडवाइजर बन सकते हो। तो इन सब जो सब टॉपिक्स है, इन सब टॉपिक्स में आपको एक सब टॉपिक चूज करना होता है। ये तो मैंने आपको कैटेगरी बता दिया वेल्थ। अब इसके अंदर में जितने भी कैटेगरी सब कैटेगरी होंगे आपको उनमें से एक सब कैटेगरी को चूज करना है और उसी पे आपको ब्लॉगिंग करनी है। उस पर अगर आप ब्लॉग करते हो तो आप रैंक भी बहुत जल्दी फास्ट करते हो और साथ ही साथ आपकी जो अर्निंग होती है वो इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी खासी होती है, क्योंकि इसमें सर्च वॉल्यूम ज़्यादा है और इसमें सबका ब्लॉग चलता है। इसमें ऐसा नहीं है कि आपका सेकंड पेज में अगर गूगल के सेकंड पेज में अगर आपका ब्लॉग है तो उसको नहीं लोग रीड करेगा, उसे भी लोग रीड करते हैं। तो ये ब्लॉग भी जो बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। तो ये कैटेगरी को भी आपको एक बार लेके चलना है अपने माइंड में अगर आप ब्लॉगिंग बनाने जा रहे हैं तो। दोस्तों तीसरा कैटेगरी है शादी, डेटिंग। अब ये सब ब्लॉग कैटेगरी भी बहुत ज़्यादा चलता है। अब इसमें आप ये भी रख सकते हो, शायरी ब्लॉग हो गया, ये सब, ये एक अलग कैटेगरी भी हो सकता है जो मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन शादी और डेटिंग और रिलेशनशिप का जो होता है जिसमें आप रिलेशनशिप एडवाइस देते हो, तो ये ब्लॉग भी बहुत ही ज़्यादा इंडिया में पॉपुलर है और इस पर सोशल मीडिया के थ्रू बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक आता है। अगर आप पॉपुलर होना चाहते हो या फिर अगर आप कोई प्रोडक्ट सेल करना चाहते हो, आजकल बहुत तरीके के सब्सक्रिप्शन है जो कि सेल आउट होते हैं, या फिर कोई डेटिंग साइट्स है वो भी सेल आउट होते हैं। साथ ही साथ जब आपका इस पे जो CPC है वो आपको अच्छा खासा मिल जाता है, क्योंकि ये जो डेटिंग साइट्स होते हैं वो भी अपना प्रोग्राम, वो अपना एडवर्टाइज इस पर रन करते हैं जिस पे बहुत ही ज़्यादा क्लिक आते हैं। तो ये वाला ब्लॉग टॉपिक अगर आप एडसेंस के थ्रू अर्निंग के लिए सोच रहे हैं तो आपको शादी, डेटिंग जो रिलेशनशिप है ये ब्लॉग स्टार्ट करना चाहिए।
ये कैटेगरी है, आप इसमें सब जो कैटेगरी है उसको क्रिएट करके आप देख सकते हो कि किस तरीके का आपको ब्लॉग लिखना है। दोस्तों चौथा जो कैटेगरी है वो है आध्यात्मिक। अब आध्यात्मिक क्या है? अगर आप कोई आध्यात्मिक जैसे कोई स्पिरिचुअल इन्फॉर्मेशन दे रहे हो या फिर कोई अंक गणित बता रहे हो या कोई पुराना हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, इसको सबको मैं अध्यात्मिक स्पिरिचुअल में डालता हूँ, जो कि पास्ट है। पास्ट इन the sense कि जो भगवान के बारे में आप इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, कुरान के बारे में जानकारी दे रहे हो, साथ ही साथ जो मैंने आपको हेल्थ केयर का जो कुछ टॉपिक्स है जैसे आयुर्वेदिक हो गया या फिर मेडिटेशन हो गया या फिर योगा हो गया, ये सारी जो जानकारी है ये सारी चीज़ों को आप इसमें डाल सकते हो आध्यात्मिक वाले में। और आध्यात्मिक टॉपिक पे बहुत ही ज़्यादा सर्च होता है और इसके जो यूजर है, एंड यूजर है, वो बहुत ही ज़्यादा पैसे वाले लोग होते हैं। तो उसमें अगर आप प्रोडक्ट सेल करते हो तो वो बहुत ही ज़्यादा सेल आउट होता है। स्पिरिचुअल मन की शांति के बारे में बताते हो, योगा करने से क्या क्या बेनिफिट हो सकता है, कौन से मंदिर कहाँ पे अवेलेबल है, टॉप 10 मंदिर हो गया, टॉप 10 मस्जिद हो गया, या फिर आप मक्का मदीना के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे हो या फिर कोई भी ऐसा स्पिरिचुअल चीज़ आप बता रहे हो, तो इस टाइप का जो ब्लॉग होगा आप इस कैटेगरी में डाल सकते हो। आप किसी भी एक सब कैटेगरी को सेलेक्ट करके आप ब्लॉग बना सकते हो। ग्लोबल सर्च आता है इसमें, ग्लोबल हिट आता है। ऐसा नहीं है कि अगर आप इंडिया के लिए बना रहे हो तो सिर्फ उसमें इंडिया का ही ट्रैफिक आएगा। बहुत सारे, चाहे हिंदू धर्म हो या मुस्लिम धर्म हो या सिख धर्म हो, ये जो कम्युनिटी है इस कम्युनिटी के लोग सभी पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में होते हैं और वहाँ से आपके पास ट्रैफिक आता है और जब उस पर ऐड चलता है तो उस पर जो सेल आउट होने का चांस है वो भी बहुत ही ज़्यादा होता है। तो ये भी बहुत बढ़िया कैटेगरी है, आप इस टॉपिक पे भी कैटेगरी ब्लॉग बना करके रन कर सकते हो, प्रॉफिटेबल है। दोस्तों पांचवा कैटेगरी जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो है इंटरेस्ट हॉबी। अब इंटरेस्ट हॉबी क्या है? अब इसमें आप सब कुछ डाल सकते हो, क्रिकेट हो गया, बॉलीवुड हो गया, वो जो आदमी का हॉबीज है। ऐसा नहीं है कि कोई बिजनेसमैन होगा उसका हॉबीज भी क्रिकेट होगा, जो बिजनेसमैन होगा उसका भी हॉबीज बॉलीवुड होगा। तो इन सब तरीके का जो इन्फॉर्मेशन होता है इसमें आप न्यूज़ को भी रख सकते हो, क्योंकि इंटरेस्ट है लोगों का न्यूज़ सुनने में, इसलिए वो उसको पढ़ते हैं, तो एक तरीके का हॉबी है। स्पोर्ट्स हो गया, पॉलिटिक्स हो गया, इन सब तरीके का जो ब्लॉग होता है इस कैटेगरी को हम बोल सकते हैं कि ये जो हमारा कैटेगरी है वो इंटरेस्ट हॉबी है। हॉबी मतलब कि जो आपका हॉबी है आप उसके बारे में आप बता रहे हो अपने लोगों को, और आपके जो रीडर है उनका भी सेम हॉबी है। इन ब्लॉग का सबसे बड़ा बेनिफिट यह है कि आप इसको लॉन्ग रन कर सकते हो, आप इससे अर्निंग भी कर सकते हो, मजे के लिए भी ले सकते हो और अपना एक ब्रांड बना सकते हो। जैसे आप बहुत देखते होंगे बहुत सारे ऐसे ब्लॉगर हैं जिन्होंने न्यूज एजेंसियां बना ली हैं आगे चल के। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपना एक उनका हॉबी था इन्फॉर्मेशन देना, वो न्यूज रीडर नहीं बन पाया तो ब्लॉगर बन में ब्लॉग के थ्रू आज इन्फॉर्मेशन देते देते उनका ब्लॉग इतना चल गया कि आज के डेट में जो एक न्यूज़ चैनल, छोटे मोटे न्यूज़ चैनल उतना नहीं अर्न करते होंगे जितना वो ब्लॉगिंग करके अर्न कर लेता है। तो इस तरीके का जो ब्लॉग है, बेसिकली ब्लॉग को हम इन 5 कैटेगरी में डिवाइड करके रख सकते हैं। आप अगर आपको लगता है कि इसके अलावा भी कोई कैटेगरी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आप ब्लॉगिंग सीखना चाहते हैं या फिर ब्लॉग बनाना चाहते हैं या बनवाना चाहते हैं तो नोट इंस्ट्रक्शन सेक्शन में दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। Thank you, धन्यवाद। I really appreciate your time.